हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से Atul study center में स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको मैं फेन प्लवन विधि बताने वाला हूँ, ठीक है। और मैं बता दूँ आपको ये एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं लेकर आया हूँ फेन प्लवन विधि को, बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूँ, ठीक है। अब देखिए इसमें यह विधि में पहले मैं डायग्राम बनाऊँ तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको समझ में भी आएगा, यानी कि फिगर अगर, अगर बना दूँ। देखिए आप सबको स्केल उस्केल की सहायता ले लेना बढ़िया तगड़ा से, क्योंकि एग्जाम में ऐसे बनाना है ना जिससे कि एग्जामिनर भी हाँ कहे कि कोई बंदा बनाया बढ़िया वाला। <laughs> ठीक है, ये समझ लो क्या है भैया, टैंक है, समझ लो क्या है ये टैंक है। और यहाँ से वायु डालने के लिए ये बना है, ठीक है, यहाँ से वायु जाएगा अंदर, ये वायु गया। और इसके लिए कुछ और बनाओ, आइए बता रहा हूँ, बहुत ही अच्छी तरीके से मैं समझाने वाला हूँ आपको। देखिए यहाँ से मैंने क्या डाला, वायु। पहले इसको अब लिखते चलो, वायु को डाला हूँ और यहाँ पर थोड़ा थोड़ा देखिए क्या क्या मैं मिला रहा हूँ। इसको यहाँ से पहले बंद करो, ये यहाँ से देखिए कोई टैंक लिया हो और इसको मैं बारीकी से ऊपर देखिए बंद कर दिया हूँ। अब यहाँ से वायु प्रवाहित कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे वायु आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर वायु आया, अलग-अलग कर दो, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने क्या ले लिया, अयस्क ले लिया हूँ, कुछ अयस्क है, अयस्क तो भाई जानते होगे ना, ये आपका क्या है, अयस्क हो गया, ये अयस्क हुआ। इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा क्या क्या मिलाया हूँ, ध्यान से समझिए। इसमें जल मिला दिया हूँ और चीड़ का तेल मिलाया हूँ। कौन सा तेल, चीड़ का तेल। नहीं समझ में आएगा ना, जो चीड़ सुनते हो ना, चीड़, चीड़ का तेल इसमें मिलाया हूँ और जल मिला दिया हूँ। और यहाँ पर इसके अंदर क्या है, अयस्क है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से वायु प्रवाहित हो रही है, तो लिखेंगे क्या, इस विधि में सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण करते हैं। पहले इसको लिख दो थोड़ा सा, इस विधि में सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण करते हैं, अयस्कों का सांद्रण करते हैं। क्या करते हैं भैया, जो अयस्क है उसका क्या करते हैं हम, सांद्रण करते हैं। इतना तो समझ में आ गया। इसमें क्या करते हैं, इसमें अयस्क लिए हैं, ध्यान समझिए जो मैं बोल रहा हूँ। इसमें क्या है, अयस्क को, और जो अयस्क है उस, ये देखिए बारीकी से है, एकदम पतला पतला, उसको पीसा गया है। जो अयस्क है क्या हो, पतला है, पीसा गया है, यानी कि जो अयस्क है इसको बारीक पीसकर जल, क्या क्या मिलाया गया है, जल, चीड़ का तेल मिला देते हैं। ये क्या है आपके अंदर, ये आपके अंदर नहीं मतलब टैंक के अंदर, इसमें देखिए ये क्या है, इसके अंदर जल है और चीड़ का तेल है, अयस्क भी है इसके अंदर, उसको क्या किया गया है, महीन बारीकी से पीस दिया गया है। और देखिए यहाँ से ऊपर से वायु प्रवाहित करते हैं।
जब वायु प्रवाहित होगा तो अशुद्धियाँ यानी कि जो गंदगी होगा वह नीचे जम जाएगा। ये गंदगी है मान लो, और जो सो सॉरी गलत बोल दिया थोड़ा, नहीं यार वैसे सही है ना। देखिए जो अशुद्धियाँ हैं ना वो नीचे जम जाती है, अभी मैं समझाऊंगा बहुत अच्छी तरह से। और जो शुद्ध है वह क्या आ जाता है, वह ऊपर आ जाता है। ये क्या चीज़ है ऊपर मैं बना रहा हूँ गोला गोला, ये आपका क्या है, सल्फाइड अयस्क का सांद्रण करते हैं, यानी सल्फाइड अयस्क है, ठीक है। ये ऊपर आ गया। अब एक चीज़ आप बताओ, आप बाल्टी ले लिए और उसमें बाल्टी में पानी भरा हुआ है, है ना, और बाल्टी में आप गिट्टक डाल देते हो, छोटा छोटा क्या डाल देते हो, गिट्टक डाल देते हो। तो यहाँ से जब डालोगे गिट्टक को, ध्यान समझिए, गिट्टक को जब डालोगे पानी में तो गिट्टक कहाँ के जमेगा, नीचे जमेगा। सिंपल सी बात, क्या जमे, कहाँ पर जमेगा, नीचे जमेगा। और जो शुद्ध होगा, जो पानी होगा, क्या मैंने बोला था, सिर्फ गिट्टक बोला था कि ना माटी वोटी उसी में डाल दो, माटी नहीं गिट्टक डाला था, तो गिट्टक आके नीचे बैठ गया। और जो पानी है, पानी तो आपका शुद्ध ही है ना, यानी कि पानी जो है आपका ऊपर जो है, जो ऊपर की तरफ है वह पानी शुद्ध है, ये सब क्या है आपका शुद्ध है, जो अशुद्ध है वह नीचे जम गया। ये तो बाल्टी की बात रही। अब इसमें फिर से एक बार देखेंगे फेन प्लवन विधि में, इसमें क्या करते हैं, वायु प्रवाहित करते हैं, इसमें बारीकी से अयस्क को पीस कर डाला जाता है और इसमें जल और चील, चीड़ का तेल, चील का नहीं चीड़ का तेल मिलाते हैं। जब, और देखिए अशुद्धियाँ नीचे जम जाती हैं, जो शुद्ध होते हैं वह ऊपर चले जाते हैं, शुद्ध के रूप में ऊपर चले जाते हैं। मैंने बाल्टी के रूप में आपको समझाया कि मिट्टी उसमें गिट्टक डाल दो तो, तो इसमें क्या क्या मैंने बोला कि इसमें, इसमें अयस्क को, अयस्क को बारीक महीन महीन यानी ना बारीक पीस कर, पीस कर जल, जल और चीड़ का तेल, जड़ और चीड़ का तेल मिला देते हैं। क्या क्या मिलाते हैं इसमें, अयस्क को बारीक पीसकर यानी कि महीन पीसकर जल और चीड़ का तेल मिला देते हैं। इसमें नलिका, नलिका की सहायता से, नलिका क्या हुआ, एक मिनट देखो, ये नलिका बना है, ये आपका क्या है, जो वायु आ रहा है क्या है, नलिका है। तो लिखेंगे क्या है, इसमें नलिका की सहायता से, की नलिका की सहायता से वायु प्रवाहित करते हैं। वायु प्रवाहित क्या करते हैं, वायु प्रवाहित करते हैं।
जिसमें जिसमें अशुद्धियाँ, भाई केमिस्ट्री भाषा लिखो ना, अशुद्धियाँ नहीं तो गलत सही हो जाए, अशुद्धियाँ नीचे जम जाती हैं, नीचे जम जाती हैं। मैंने आपको बाल्टी के रूप में समझाया कि बाल्टी में गिट्टक डालो, ना कि माटी डालो। तो गिट्टक डालोगे तो गिट्टक जाके आराम से नीचे बैठ जाएगा, पानी आपका शुद्ध ही रह जाएगा, यानी कि जो ऊपर वाला भाग रहेगा वो शुद्ध ही रहेगा। तो इसको भी मैंने आपको समझाया। तथा झाग के रूप में, तथा झाग के रूप में, अभी एक, एक उदाहरण और थोड़ा सा बता दूंगा, आ जाएगा। तथा झाग के रूप में शुद्ध अयस्क, शुद्ध अयस्क, शुद्ध अयस्क ऊपर आ जाता है, ऊपर आ जाता है। इतना समझ में आया? I hope कि आप सब सबको समझ में आया होगा। एक उदाहरण मैंने आपको अभी और बताने के लिए बोला हूँ। देखिए, अगर मैंने बाल्टी ले लिया और सरफ, यानी कि कहीं कहीं निरमा भी बोला जाता है उसे, सरफ को मैंने बाल्टी में डाल दिया और वह सरफ ख़राब हो चुका हो, यानी कि जो महीन रहता है, महीन भी हो और गिट ऐसे ऐसे मोटे मोटे हो जाते होंगे, आप सब देखे होंगे ना, अगर सरफ का प्रयोग करते होंगे तो ऐसे ऐसे हो जाते हैं गिटक गिटक। तो क्या होते हैं, बाल्टी में जैसे हम ही डालते हैं ना तो सरफ आके नीचे जम जाते हैं। तो मैं बाल्टी को ऐसे करके ख-, डाल करता हूँ ना हाथ से कि तब झाग के रूप में ऊपर आ जाता है, झाग ऊपर आ जाता है। जो गिट्टक रहता है, गिट्टक की तरफ जो आपका सरफ रहता है वह नीचे जम जाता है। यही तो होता है फेन प्लवन विधि। I hope समझ में जरूर आया होगा। अगर समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाला हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। जाओ फोड़ो, बाय।